दोस्तों Nothing Phone 1 की इतनी हाइप कि खुद कालपी जो Nothing Phone कर लेकर आए हैं वो खुद बोल रहे हैं कि इतनी ज़ादा हाइप तो लोगों ने कहा कि ये तुमने ही तो create कि है तो उन्हें ने कहा कि नहीं ये तुम्हारा common misconception है आपको लगता है ऐसे कि मैंने इस phone की hype create की है जबकि reality में इस phone की hype मैंने create की नहीं है तो फिर किसने की है लोगों ने ये भी पूछा tweet करके उनको कि क्या आप worried हो तो बोले नहीं मैं worried नहीं हूँ मैं surprised हूँ कि मैंने कुछ भी extraordinary किया ही नहीं है लेकिन ये फिर भी phone इतना hyped क्यों है और आज मैं बात करने वाला हूँ कैसे redmi claim कर रहा है कि उसका जो एक phone है 26 सब्सक्राइब कितने का आ रहा है बहुत वक्त के बाद के सीरीज का नया smartphone आ रहा है विचिज के 50 आई तो उसने पीछे शोड़ दिया है apple के जो bionic chip है ना a15 bionic chip उसमें antitu benchmarks में पीछे चोड़ दिया तो इसका क्या मतलब है कि अगर कोई budget phone या थोड़ा कम पैसे वाला phone redmi निकाल रहा है वो अभी latest जो चल रहा है apple के उसको पीछे उड़ देगा यह क्या चल क्या रहा है क्या इन antitu benchmarks पर ट्रस्ट किया जा सकता है सबसे बहुत बात करते हैं मैं और पता है यह जो k50i का जो result बता है न वो nothing phone के प्रोसेसर को snapdragon 778g plus को बहुत पीछे प्छोड देता है तो यह redmi सबसे आगे कैसे निकल रहा है यह बात चल क्या रहा है यह बात करते हाइप की जहां तक बात करें तो भाई यह इसलिए हो रह रहा है कि उसने नहीं create की hype तो सही बोल रहा है आदमी मैं बता रहा हूं क्यों यह hype इसलिए create ही हुई है क्योंकि smart phones में innovation है यह नहीं दोस्तों खतम है कुछ नया आहीं नहीं रहा है कुछ ऐसा extraordinary आहीं नहीं रहा है कि जिसके बारे में बात हो मैं tech youtuber हूं और कितनी भी smartphone review करने वाले लोग या जो भी smartphone के बारे बात करते हैं आपके favorite होंगे सब youtube उन से पूछे वो आपको बताएंगे कि innovation के नाम पर smartphone industry में कुछ है ही नहीं यह पीछे की कहानी मैं आपको बता रहा हूं खुद परिशान है यूट्यूबर टेक ब्लॉगर्स इस चीज को देखते हुए कि भाई हमारे पास कुछ नया बात करने के लिए smartphone में है ही नहीं और जब कोई ऐसे थोड़ी बहुत भी नई चीज हो जाती है तो सब तूट पड़ते हैं विकाज उनके लिए एक नया content है यही चीज यहां पर हुई है नतिंग फोन ने जो यह डिफरेंट चीज की है यह और कोई smartphone company का रही नहीं रही थी जादे तर स्मार्टफोन कंप्रियां सेम पैटर्न को फॉलो कर रही थी अगर किसी एक company ने जैसे मैं इसका उधारन आपको दूंगा और मैंने इसलिए रेडमी की बाइग्जांपल की बात की और उनकी भी इसमें कोई गलती नहीं है वो इसलिए करती है ताकि दूसरा brand उनसे आगे ना निकल जाए क्योंकि अगर market में सिर्फ एक ही company होगी जो 5G phone देती है तो फिर बागी सारे की market पिट जाएगी इसलिए यह लोग follow करते हैं लेकिन nothing phone में ऐसा हुआ है कि एक अपनी अलग पहचान बनांगे कुछ different कर दिया उन्होंने और different भी ऐसा किया कि problem solving किया processor कई लोग पूछ रहे हैं कि 778 G Plus क्यों select किया जबकि यह बहुत mid range वाला और इतना powerful नहीं है बहुत powerful है बहुत है लेकिन इतना नहीं है जितना लोग expect कर रहे थे अरे आप तुम क्या बच्च आप money to performance ratio देखें तो बहुत ही अच्छा है इसलिए इस्तिमाल हुआ है जो कालपी है वो इसमें बहुत और better processor लगा सकते तो उन्हें क्या वाई लगा देंगी वो बिग जागा उन्हें तो मुनाफ़ा होगा बट जिस market को टैकल करना चाहते हैं और जो starting में जो product निकलता है ना उस पे इतनी पुंजी नहीं लगाई जाती अपने सारे पत्ते एक बार में नहीं खोले जाते यह marketing टेखनीक है अब जाने अंग जाने में मैं यह बाप बोलना चाहता हूं कि कालपी marketing genius है लेकिन वो इस बात को admit नहीं करेगा और यह भी सही बात है कि यह hype अपने आप create ह हुई है क्योंकि कुछ innovative या यह चीजें हुई है नहीं जो smartphone industry में नहीं हो रही थी और क्यों नहीं हो रही थी मैंने आपको बता दिया global chip shortage तो है बस यहां पर जो है भेड़ चाल चल रही थी smartphone company की folding screen को निकाल दो बागी और कुछ है निवाई सारे smartphone मैं बता हूँ आपको कवर में क्या पता चल रहा कौन सा smartphone है आजकल सस्ते से सस्ते फोन में चार camera है आप 12,000 का फोन ले रहे हो चार camera आ रहे है उसमें और बिटे आप ले रहे हो 80,000 का फोन ले उसमें चार camera आ रहे है तो cover लगे में पता चलेगा इसका क्या मतलब है innovation नहीं है nothing phone में है क्योंकि उस अधी में यह hype create हुई है और क्यों create हुई है यह मैंने आपको बता दिया अब बात करते हैं जो में starting में बात की थी यह जो benchmark पीछे छोड़ने वाली बात है यह बहुत पहले से चल रही है और जैसे मैंने आपको बताता है कोई एक चीज होती है तो उसको पीछे पढ़ जाते एक 26,000 का phone 27,000 का phone डेल लाग के phone के साथ अब कैसे compare करोगे दस तरह की चीज़े होती है प्रोसेसरी matter नहीं करता उसका UI भी matter करता है screen quality उसकी touchscreen matter करती है फोन की body matter करती है camera matter करता है और दस तरह की और चीज़े matter करती है क्या आप किसी फोन को सिर्फ इस लिए खरिते हो क्योंकि इसकी performance अच्छी है हाँ performance एक बहुत अच्छा factor हो सकता है but screen quality, camera quality, battery life, heat होता है कि नहीं यह सारी चीज़े रैम यह सारी चीज़े बहुत matter करती है इसलिए अगर वो उसको आप पीछे छोड़ भी रहा है redmi के phone, iPhone को but उसकी quality को match नहीं कर पाएंगे paper पर या screen पर या numbers में unit in hand review और लोगों के अपने फेवरिट यूट्यूबर्स के review देखकर iPhone को खरीदें, Antutu benchmark देखकर कुछ भी नहीं होता, आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, बारत तारिक को यह nothing phone शायद launch हो रहा है और इसके शायद invite वग पहले मिल जाता है तो वो पहले review कर लेते हैं, तो कोई point नहीं बनता है एक ही चीज़ को बार-बार करने में, और मैं ऐसी चीज़ ज्यादा करता भी नहीं हो, मैं थोड़ा unique side में ही रहता हूं, नाम technical लगा हुआ है बट मैं डबबे वगएरा इसा अपनी खोलता, कभी-कभ भी थोड़े बहुत खोलूँगा जब बहुत जरूरी होगी, वहसे में डबबे नहीं खोलता, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो से like करें, अपने दोस्ते के साथ share करें, cyber security और ethical hacking में इंटरस्ट है तो description चेक करें, 2.99 रुपीज के 3 ethical hacking courses है, आसान भाशा में आपक you so much and good bye